1970 सेंचुरी के मिडिल से कई स्पेस एजेंसियों और कई बड़े-बड़े लोगों ने दावा किया है कि नासा के साइंटिस्टों ने चांद पर पहला कदम रखने की जो वीडियो दुनिया को दिखाई थी वो एक साजिश थी। और 2012 में कुछ पिक्चर्स जारी की गई जिसमें चंद्रमा पर भेजे गए 1969 से 71 तक छह अपोलो मिशंस के अमेरिकी झंडों में से पांच अभी भी लहरा रहे हैं। और यहाँ तक कि 2001 के एंड तक फोक्स टेलीविजन की डॉक्यूमेंट्री जिसका नाम conspiracy theory did we land on the moon था, कहा जाता है कि इस चंद्रमा पर कदम रखने के वीडियो इसी फिल्म के स्टूडियो में शूट किया गया था। और दावा किया जाता है कि नासा ने रूस से स्पेस रेस जीतने के लिए 1960 में पहली बार fakelanding की थी। इन पिक्चर्स को देखिए, ये नासा के चंद्रमा और अपोलो मिशन मॉड्यूल के प्रशिक्षण मॉकअप में एस्ट्रोनॉट बज एल्ड्रिन और नील आर्मस्ट्रॉन्ग हैं। इस इमेज के बारे में कई कंस्पायरेसी सिद्धांतकारों का कहना है कि अपोलो मिशन की ये पिक्चर्स इसी स्टूडियो में शूट की गई थी। चंद्रमा पर नासा की लैंडिंग की झूठी खबर का फैलना we never went to the moon नाम की इस बुक से शुरू होता है, जो अमेरिकन नेवी के सीनियर ऑफिसर बिल केसिंग के द्वारा 1976 को पब्लिश की गई थी। केसिंग की इस बुक में कई आरोपों ने चंद्रमा पर लैंडिंग के फेक होने की चर्चा शुरू कर दी कि चांद पर एक सफल एस्ट्रोनॉट ग्रुप के लैंड होने की पॉसिबिलिटी 0.0017% आंकी गई थी, जिसके बाद 1980 में फ्लैट अर्थ सोसाइटी ने नासा पर fakelanding का आरोप लगा दिया। और जो लोग चंद्रमा पर नासा की fakelanding को मानते हैं वो नासा और यूएसए के मोटिव्स के बारे में दो मेन थ्योरीज को बताते हैं, जिसमें पहली थ्योरी आती है स्पेस रेस के बारे में। इस थ्योरी में सोवियत यूनियन को स्पेस रेस में शामिल करने के लिए यूएसए के इरादों का पता कोल्ड वॉर से लगाया जा सकता है और चंद्रमा पर उतरने को एक नेशनल लेवल और टेक्निक के फील्ड में दुनिया भर में बहुत ज्यादा प्रशंसा मिलेगी। उस वक्त सोवियत यूनियन 1959 में चंद्रमा पर मानव रहित स्पेस शटल भेज रहा था, जिसकी वजह से सोवियत यूनियन की स्पेस में बढ़ती प्रोग्रेस को देखकर उस वक्त के American president John F Kennedy ने 1962 के एक भाषण में यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के चंद्रमा पर जाने का अनाउंसमेंट करते हैं और ये वादा भी करते हैं कि वो लोग एस्ट्रोनॉट्स को उस चंद्रमा मिशन पर भेजेंगे। अब सेकंड थ्योरी आती है नासा की फंडिंग और उसकी प्रेस्टीज के बारे में। इस थ्योरी में कई कंस्पायरेसी सिद्धांतकारों का दावा है कि नासा ने अपनी गिरती इमेज और ये कंफर्म करने के लिए कि उसे फंडिंग मिलती रहे, इसके लिए नासा ने fakelanding कराई थी। और आज तक यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और नासा के अपोलो मिशन में से किसी ने भी ये नहीं कहा कि चंद्रमा पर एस्ट्रोनॉट की लैंडिंग एक साजिश थी। और कुछ लोगों का तो ये कहना है कि नासा के द्वारा लिए गए पिक्चर्स में तारे तो दिखाई नहीं देते हैं, जिस पर मिशन के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपोलो 11 के एस्ट्रोनॉट का कहना था कि उन्हें एक्स्ट्रा व्हीकुलर एक्टिविटी यानी ईवीए के दौरान तारे यानी स्टार्स दिखाई दिए थे या नहीं उन्हें याद नहीं था। आप ही बताइए, इस छोटी सी बात को कौन याद रखता। कुछ मिथ ये भी हैं, जैसे इन पिक्चर्स में हॉटस्पॉट दिखाई देते हैं जो देखने में ऐसे लगते हैं जैसे सूरज की जगह किसी स्पॉटलाइट का यूज किया गया हो। और एक ये खबर भी आती है कि नील आर्मस्ट्रांग को चंद्रमा पर कदम रखते हुए किसने शूट किया। इसके बारे में नासा के साइंटिस्टों का कहना है कि ये वीडियो चंद्र मॉड्यूल पर लगे कैमरे ने शूट किया था, जो आप इस तस्वीर में देख सकते हैं। इसे चंद्र मॉड्यूल कैमरा कहते हैं। और एक खबर ये भी बहुत ज्यादा वायरल है कि चांद पर कोई हवा या फिर कोई एटमॉस्फेयर ना होने के बावजूद वहां झंडा कैसे लहरा रहा था, जिस पर भी नासा के साइंटिस्टों ने कहा है कि झंडे को उल्टे एल साइज के एक वायर से बांधा गया था कि झंडा नीचे ना लटके, और ये झंडा सिर्फ उस वक्त लहरा रहा था जिस वक्त एस्ट्रोनॉट इसे सेट कर रहे थे। तो फिर अब इन सभी आशंकाओं और लगाए गए आरोपों का झूठा साबित होना यही कंफर्म करता है कि नासा पर मून लैंडिंग फेक नहीं थी। धन्यवाद।